हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे BPSC टीचर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि biology से रिलेटेड है और biology में भी ecology टॉपिक से रिलेटेड हो, क्योंकि हम चैप्टर वाइज डिस्कस करेंगे। सो आज का टॉपिक जो है वो है ecology, क्योंकि biology में वेरियस चैप्टर्स इन्वॉल्व किए गए हैं BPSC टीचर्स में। सो आज का जो टॉपिक है वो है ecology. ecology का क्वेश्चन जो ट्राई किया गया इस वीडियो लेक्चर में रखने का वो है मीडियम टू हायर, क्योंकि बिहार पीसीएस में टीचर की जो वैकेंसी निकली थी पिछले बार, उसमें ट्राई किया गया था कि वो मीडियम टू हायर क्वेश्चन ही रखे थे एग्जाम में, अपने लोअर क्वेश्चंस देखने को मिला नहीं। सो, ऐसे क्वेश्चन नहीं रखे गए हैं कि ecology का डिस्कवरी किसने किया, ecology टर्म क्यों यूज करते हैं, ecology टर्म क्या होता है, ये सब नॉर्मल क्वेश्चंस माने जाते हैं, सिंपल क्वेश्चन माने जाते हैं। तो इस वीडियो लेक्चर में ट्राई किया गया है लो, लोअर टू मीडियम नहीं बल्कि मीडियम टू हायर क्वेश्चन का लेवल रखा गया है। सो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं वन बाय वन क्वेश्चन। तो मीडियम से स्टार्ट करेंगे और हायर की तरफ बढ़ेंगे। सो, पहला क्वेश्चन आपका है gas release during Bhopal tragedy was. जो गैस रिलीज हुआ था भोपाल ट्रेजेडी में वो कौन सा गैस था या क्या था? पहला ऑप्शन आपका है phosphogens, second option carbon dioxide, third question methyl isothiocyanate and D option carbon monoxide. तो आपको गिवन ऑप्शन में से राइट आंसर बताना है। राइट आंसर आपका हो जाएगा गिवन ऑप्शन में से मेथिल आइसोथियोसाइनेट। एक्चुअली हुआ क्या था, दो सितंबर दो सॉरी दो या तीन दिसंबर को उन्नीस सौ चौरासी के नाइट में लगभग 45 टन एक डेंजरस गैस जिसको कि मेथिल आइसोथायोसाइनेट बोलते हैं वो लीक हो गया था और इस गैस के चलते काफ़ी लोग डैमेज हो गए थे, काफ़ी जानें चली गई थी, काफ़ी लोग जेनेटिकली जेनेटिक वेरिएशंस काफ़ी लोगों में अभी भी देखने को मिलता है। सो एक एक ये बहुत ही काफ़ी बड़ी ट्रेजेडी हो गई थी भोपाल में, भोपाल से रिलेटेड एरिया में। इस ट्रेजेडी को भोपाल गैस ट्रेजेडी भी बोलते हैं। सो गिवन ऑप्शन में से राइट आंसर आपका हो जाएगा मेथिल आइसोथियोसाइनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है the natural place of an organism और कम्युनिटी इज नोन एज।
तो गिवन ऑप्शन आपके हो जाएंगे, first option is habit, second option biome, C option is niche and D is habitat. Actually क्या होता है, the natural place of an organism, किसी ऑर्गेनिज्म का या group of organism is called community. तो ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म, तो ऑर्गेनिज्म ही उसमें है, तो उनके नेचुरल प्लेस को क्या बोलते हैं? तो उनके नेचुरल प्लेस जहाँ पे वो रह सकते हैं, अपना प्रोटेक्शन कर सकते हैं, अपना खाना बना सकते हैं या अपने आप को पूरी तरह से स्टेबलाइज कर सकते हैं, उस जगह को क्या बोलेंगे? तो उस जगह को आप हैबिटेट बोलते हैं। तो आपका गिवन ऑप्शन में से राइट आंसर क्या हो जाएगा? Habitat. Next question, the process of developing soil from sedimented rock. Sedimented rock जो होता है उससे सॉइल बनने की प्रक्रिया को क्या बोलेंगे? तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि the process of developing soil from sedimented rock is, given option first edaphology, B is a pedogenesis, C four science and D all of these. तो गिवन ऑप्शन में से राइट आंसर पूछा गया है क्वेश्चन में क्या, सॉइल जो सेडिमेंटेड रॉक से बनता है उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? तो गिवन ऑप्शन में से राइट जो आंसर है आपका वो हो जाएगा पेडोजेनेसिस। पेडोजेनेसिस क्या होता है, जिससे सेडिमेंटेड रॉक जो होते हैं वो ब्रेक हो होके वो सॉइल में कन्वर्ट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, secondary succession take place on या इन, मतलब जहां पे भी हो वहां यूज कर सकते हैं। Sedimented succession take place on or in. Given option आपका newly created pond, B is a newly cooled lava, C is a bare rocks and D is a degraded forest. पूछा गया है सेकेंडरी सक्सेशन कहाँ पे होता है, तो गिवन ऑप्शन में से राइट आंसर जो है आपका वो है वो है डिग्रेडेड फॉरेस्ट। जो डिग्रेडेड फॉरेस्ट होते हैं उसमें सेकेंडरी सक्सेशन बहुत ही इजीली टेक प्लेस होता है। सो राइट आंसर आपका डिग्रेडेड फॉरेस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the natural reservoir of phosphorus is, given option animal bones, B is a rocks, C is a sea water and D is a fossils. तो क्वेश्चंस में क्या पूछा गया आपसे, the natural reservoir of phosphorus is.
तो गिवन ऑप्शन में से राइट आंसर आपका हो जाएगा रॉक्स। रॉक्स जो होता है वो नेचुरल रिजर्वायर होता है किसका? फॉस्फोरस का। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन में पूछा गया which ecosystem has the maximum biomass. Maximum biomass कौन से इकोसिस्टम में है? तो वो ऑप्शन देखने के बाद डिसाइड करेंगे कि कौन सा ऑप्शन दिया गया है, तो उसके अकॉर्डिंग हम डिसाइड करेंगे बायोमास। तो गिवन ऑप्शन आपका फर्स्ट जो ऑप्शन है वो है पॉन्ड इकोसिस्टम, सेकंड ऑप्शन है grassland ecosystem, C is a lake ecosystem and D is a forest ecosystem. So given option में से जो क्वेश्चन पूछा गया है वो है which ecosystem has a maximum biomass is forest ecosystem. Forest ecosystem जो होता है उसमें मैक्सिमम बायोमास प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one occupies more than one trophic level in pond ecosystem. तो given option frog, B is a phytoplankton, C is a fish and D is a zooplankton. तो which one occupies more than one trophic level, एक से ज्यादा ट्रॉपिक लेवल पॉन्ड इकोसिस्टम कौन सा एक्वायर करता है, कौन ऑक्यूपाई करता है? तो गिवन ऑप्शन में से राइट आंसर आपका है फिश। फिश जो है वो more than one trophic level pond system में, पॉन्ड सिस्टम का बात किया जा रहा है, तो पॉन्ड सिस्टम में ऑक्यूपाई करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है the slow rate of decomposition fallen logs in due to. First option poor nitrogen content, B anaerobic environments, C low cellulose content and D low moisture content. तो गिवन ऑप्शन में से राइट आंसर है low moisture content. Next question जो है वह if we combine all the ecosystem present on earth then it is called. क्या होगा जब हम सारे इकोसिस्टम को कंबाइन कर दें जो प्रेजेंट हैं अर्थ पे, उस प्रोसेस को क्या कहेंगे, उसको क्या कहेंगे? तो गिवन ऑप्शन जो है आपका, अगर सभी इकोसिस्टम को हम कंबाइन कर दें तो जो अर्थ पे प्रेजेंट हैं उनको क्या कहेंगे? तो सारा इकोसिस्टम कंबाइन करने के बाद जो बनता है उसको हम बोलते हैं बायोस्फीयर। बायोस्फीयर सबसे लार्ज इकोसिस्टम कह सकते हैं होता है जो अर्थ पे प्रेजेंट।
All the energy in a food chain originated from, सभी एनर्जी कहाँ से प्रेजेंट होते हैं, कहाँ से ओरिजिनेट होते हैं फूड चेन में? Given option is plants, biomes, sea, sun. Given option जो है, क्वेश्चन में क्या पूछा गया आपसे? All the energy in a food chain originated from. Food chain जो होता है उसमें एनर्जी कहाँ से ओरिजिनेट होता है? तो given option is sun. Sun is a primary energy source. Sun से ही primary energy source plant grab करता है, प्लांट से एनिमल लेता है, तो प्राइमरी आपका सन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, interlocking of two or more type of food chain at different trophic level is called. तो गिवन ऑप्शन में से आपका है food web, ecological pyramid, succession and D is a food chain. तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया आपसे? क्वेश्चन में पूछा गया कि interlocking of two or more type of food chain, अगर दो से ज़्यादा फूड चेन को इंटरलॉक कर देंगे तो आ, और वो लेवल जो ट्रॉपिक लेवल जो होता है वो डिफरेंट होना चाहिए, तो क्या इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे? तो जो जो फूड चेन को कंबाइन करते हैं उसको फूड वेब बोल बोला जाता है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Food web. नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following are directly dependent on producer for living. Given option में से राइट आंसर आपका हो जाएगा first option is herbivorous, B is a scavengers, C is a decomposers and D is a carnivores. तो गिवन ऑप्शन में से राइट आंसर जो है वो हो जाएगा हर्बीवोर्स। क्वेश्चन में क्या पूछा गया था? Which of the following are directly dependent on producer for living, तो वो क्या, वो हर्बीवोर्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, the animals which feed only on other animal are known as omnivores, second is herbivores, C is autotrophs and D is a carnivores. तो गिवन ऑप्शन में से राइट आंसर, क्वेश्चन क्या पूछा गया है? The animals which feed only on other animal are known as carnivores. Carnivores क्या होते हैं? जो एनिमल को ईट करते हैं। Next question, plant growing under direct sunlight are known as. जो प्लांट डायरेक्ट सनलाइट यूज करते हैं, सनलाइट का यूज करके ग्रो करते हैं, उनको क्या बोलते हैं? तो गिवन ऑप्शन में से राइट आंसर हो जाएगा आपका हेलियोफाइट्स। हेलियोफाइट्स बोलते हैं जो plant under direct sunlight grow करते हैं उनको हेलियोफाइट्स बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following require maximum energy? First is primary producer, second is a primary consumer, C is a secondary consumer and D is a decomposer. Given option में से राइट आंसर जो है आपका वो है प्राइमरी प्रोड्यूसर्स। सो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट टॉपिक अगले वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे और डिस्कस करेंगे कुछ important topic new chapter. So thank you so much.